चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि को एक ऐसा व्रत आता है जो बिगड़े ग्रहों की दशा सुधार कर आपको सुख समृद्धि, सौभाग्य और धन संपत्ति की पूर्ति करवाता है। इस व्रत को दशा माता व्रत कहा जाता है। इसके नाम के अनुरूप यह व्रत पूजा मनुष्य के परिवार की दशा को सुधार देता है। दश माता पूजन इस वर्ष 6 अप्रैल 2021 को किया जाएगा। यह व्रत उत्तर भारत के अधिकांश राज्यों में किया जाता है। पश्चिमी भारत के गुजरात, महाराष्ट्र आदि राज्यों में भी अनेक भागों में इस व्रत को करने की परंपरा है। दश माता व्रत के दिन भगवान विष्णु जी के स्वरूप पीपल वृक्ष की पूजा की जाती है। इस दिन सौभाग्यवती स्त्रियां कच्चे सूत का दस तार का डोरा बनाकर उसमें दस गांठ लगाती हैं। पीपल वृक्ष की परिदक्षिणा करके उसकी पूजा करती हैं। पूजा करने के बाद वृक्ष के नीचे बैठकर नल दमयंती जी की कथा सुनती हैं। इसके बाद परिवार के सुख समृद्धि की कामना करते हुए डोरे को गले में बांधती हैं। घर आकर द्वार के दोनों तरफ हल्दी कुमकुम के छापे लगाती हैं। इस दिन व्रत रखना चाहिए और एक ही समय भोजन किया जाता है। भोजन में नमक का प्रयोग नहीं किया जाता। इस दिन प्रातः उठकर घर की साफ सफाई करके सारा कचरा बाहर फेंक दिया जाता है। इस दिन किसी को पैसे उधार नहीं देने चाहिए। प्रयास करें कि दश माता पूजा के पूरे दिन बाजार से कोई वस्तु न खरीदें। जरूरत का सारा सामान एक दिन पहले ही लाकर रख लें। दश माता की नल दमयंती की कथा इस प्रकार है। इस कथा के अनुसार एक समय राजा नल और रानी दमयंती सुखपूर्वक राज्य करते थे। उनके दो पुत्र थे। एक दिन की बात है, एक ब्राह्मणी राजमहल में आई और रानी से कहा कि दश माता का डोरा ले लो। दासी बोली, महारानी जी, आज के दिन सभी सुहागन महिलाएं दश माता की पूजा और व्रत करती हैं। इस डोरे को गले में बांधती हैं जिससे घर में सुख समृद्धि आती है। रानी ने वह डोरा ले लिया और विधि अनुसार पूजा करके गले में बांध लिया। कुछ दिनों बाद राजा नल ने दंपति दमयंती के गले में डोरा बंधा देखा तो पूछा कि इतने आभूषण होने के बाद भी तुमने यह डोरा क्यों बांध रखा है? और यह कहते हुए राजा ने डोरा गले से खींचकर निकाल कर फेंक दिया। रानी ने डोरा उठाते हुए कहा, यह दश माता का डोरा था, इसके आपने अपमान करके अच्छा नहीं किया। रात्रि में राजा के स्वप्न में दश माता एक बुढ़िया के रूप में आई। राजा से कहा, तेरी अच्छी दशा जा रही है और बुरी दशा आ रही है, तूने मेरा अपमान किया है। जैसे जैसे दिन बीतते गए, धीरे धीरे राजा के ठाट बाट, धन धान्य, सुख समृद्धि सब नष्ट होने लगी।
दशा इतनी बुरी हो गई कि राजा को अपना राज्य छोड़कर दूसरे राज्य में भेष बदलकर काम मांगने जाना पड़ा। रास्ते में राजा को एक भील राजा का महल दिखाई दिया। वहाँ राजा ने अपने दोनों बच्चों को अमानत के तौर पर छोड़ दिया। राजा रानी आगे बढ़ गए। राजा के मित्र का काम आया। राजा के मित्र के यहाँ उनका खूब आदर सत्कार किया गया। मित्र ने अपने शयन कक्ष में उन्हें सुलाया। उसी कमरे में मोर की आकृति की एक खूंटी थी, जिस पर मित्र की पत्नी का हीरों का हार रखा हुआ था। मध्य रात्रि में रानी की नींद खुली तो क्या देखती है, मोर की आकृति वाला बेजान मोर उस हार को निगल रहा है। यह देखकर रानी ने तुरंत राजा को जगाकर दिखाया। दोनों ने विचार किया कि सुबह मित्र को क्या जवाब देंगे, इसी समय यहाँ से चले जाना ही उचित होगा। राजा रानी रात में ही वहाँ से चले गए। सुबह मित्र की पत्नी को हार नहीं मिला तो उन्होंने राजा पर चोरी का आरोप लगाया। इस प्रकार राजा नल और रानी दमयंती के जीवन में अनेक कष्ट आते रहे। एक दिन वन से गुजरते समय राजा नल को वही एक स्वप्न दिखाई दिया जिसमें वह बुढ़िया भी दिखाई दी। उनके चरणों में उसने राजा ने गिर कर माफी मांगी बुढ़िया से तो और बोला, माई मुझसे भूल हुई है, मुझे क्षमा कर दीजिए, मैं पत्नी सहित दशा माता का पूजन करूंगा। बुढ़िया ने उन्हें क्षमा प्रदान कर दी। दशा माता का पूजन करने से की विधि भी बताई। चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि आने पर राजा और रानी ने अपने सामर्थ्य के अनुसार दशा माता की पूजा की, अर्चना की, दशा माता से क्षमा याचना की और दश माता का डोरा गले में बांधा। इससे उनकी दशा सुधर गई। राजा को पुनः अपना राज्य मिल गया।
इस प्रकार मित्रों, दशा माता की कथा सुनने से व्यक्ति की दशा सुधर जाती है। अगर मित्रों आपको दशा माता की ये कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ स्टोरी को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय दशा माता की।